Hello friends, welcome back my channel only for study को। आज हम mediaeval India से Mughal Empire के बारे में कुछ MCQ डिस्कशन करेंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। Mughal Empire में सबसे पहले शासक है बाबर, जिनका शासनकाल 1526 से 1530। इनको Mughal Empire के फाउंडर भी कहा जाता है। उनके बाद उनका बेटा हुमायूं 1530 से लेकर 1556 तक Mughal Empire के शासक बने। उसके बाद अकबर 1556 से 1605, उसके बाद उनका बेटा जहांगीर 1605 से 1627, उनके बाद उनका बेटा शाहजहां 1627 से 1658 तक शासन किए। इनके शासनकाल को कला और संस्कृति का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। उनके बाद उनका बेटा औरंगजेब 1656 से 1707 तक शासन किए और Mughal Empire के लास्ट रूलर थे बहादुर शाह सेकेंड। तो चलो Mughal Empire के फाउंडर बाबर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट question answer discussion करते हैं। पहले नंबर पे, Babur was born in which year? Babur का जन्म किस वर्ष हुआ था? इसका आंसर है 1483। अगला, Babur came to India from which place? Babur किस स्थान से भारत आया था? इसका सही आंसर है फरगना। अगला, which of the following Mughal emperor is also known as Qalandar? निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट को कलंदर के नाम से भी जाना जाता है? इसका आंसर है बाबर। अगला, which of the following was Babur related to on his father's side? निम्नलिखित में से कौन सा बाबर अपने पिता की ओर से संबंधित था? इसका आंसर है तैमूर। अगला, who was the father of Babur? Babur के पिता कौन थे? इसका आंसर है उमर शेख मिर्जा। अगला, which of the following was Babur related to on his mother's side? निम्नलिखित में से कौन सा बाबर अपनी माता की ओर से संबंधित था? इसका आंसर होगा चंगेज खान। अगला, Babur was the ruler of which dynasty? Babur किस वंश का शासक था? इसका आंसर होगा मुगल डायनास्टी। अगला, between which two rulers was the first battle of Panipat fought? Panipat का प्रथम युद्ध किन दो शासकों के बीच लड़ा गया था? इसका आंसर होगा बाबर एंड इब्राहिम लोदी। अगला, who defeated by Babur in the battle of Panipat? कौन पानीपत के युद्ध में बाबर से पराजित हुआ? इसका आंसर होगा इब्राहिम लोदी। अगला, when did the first battle of Panipat take place? Panipat का प्रथम युद्ध कब हुआ था? इसका आंसर होगा 21 अप्रैल 1526।
अगला, between whom was the second battle of Panipat fought? Panipat का द्वितीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? इसका आंसर होगा अकबर एंड हेमू। अगला, which was the official language of the Mughal period? Mughal काल की राजभाषा क्या थी? इसका आंसर होगा फारसी। अगला, which was the second capital of Akbar? Akbar की दूसरी राजधानी कौन सी थी? इसका आंसर होगा फतेहपुर सीकरी। अगला, which war laid the foundation of Mughal emperor in India? किस युद्ध ने भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी? इसका आंसर होगा फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। अगला, who was defeated by Babur in the battle of Khanwa? कौन खनवा के युद्ध में बाबर से हार गया था? इसका आंसर होगा राणा संगा, किंग ऑफ मेवाड़। अगला, when did the battle of Khanwa take place? Khanwa का युद्ध कब हुआ था? इसका सही आंसर होगा 1527 एडी। अगला, the battle of Khanwa was fought between. Khanwa का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? इसका आंसर होगा बाबर एंड राणा संगा। अगला, who invited Babur in India? किसने बाबर को भारत में आमंत्रित किया था? इसका सही आंसर होगा दौलत खान लोदी। अगला, where was the capital of Babur? Babur की राजधानी कहाँ थी? इसका आंसर होगा आगरा। अगला, which two cities did Babur capture during first battle of Panipat? Panipat के प्रथम युद्ध में बाबर ने किन दो नगरों पर अधिकार किया? इसका आंसर होगा दिल्ली एंड आगरा। अगला, between whom the battle of Chanderi was fought? Chanderi का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? इसका आंसर होगा बाबर एंड मेदिनी रॉय। अगला, when did the battle of Chanderi take place? Chanderi का युद्ध कब हुआ था? इसका आंसर होगा 1528 एडी। अगला, after Panipat Babur had to face with the problem of dealing with the powerful force of. Panipat के बाद बाबर को किस शक्तिशाली ताकतों से निपटने की समस्या का सामना करना पड़ा? इसका आंसर होगा अफगान्स। अगला, between whom the battle of Ghaghara was fought? Ghaghara का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? इसका आंसर होगा Babur and Afghans of Bihar and Bengal. अगला, who gave the slogan of jihad against Rana Sanga? किसने राणा संगा के विरुद्ध जिहाद का नारा दिया था? इसका आंसर होगा Babur. Which title Babur assumed after the victory of battle of Khanwa? Khanwa के युद्ध की विजय के बाद बाबर ने कौन सी उपाधि धारण की थी? इसका आंसर होगा गाजी।
अगला, When did Babur die? Babur की मृत्यु कब हुई थी? इसका आंसर होगा ट्वेंटी सेवेंथ दिसंबर 1530। अगला, the burial of Babur was shifted ultimately from Agra to which place? Babur की अंत्येष्टि को अंततः आगरा से किस स्थान पर स्थानांतरित किया गया था? इसका आंसर होगा काबुल। अगला, Who built the Arambagh at Agra? किसने आगरा में आरामबाग का निर्माण करवाया था? इसका आंसर होगा बाबर। अगला, Who translated the Baburnama in Persian language? किसने फारसी भाषा में बाबरनामा का अनुवाद किया था? इसका आंसर होगा अब्दुल रहीम खान खाना। अगला, Where did Babur die? Babur की मृत्यु कहाँ हुई थी? इसका आंसर होगा आगरा। इसका पार्ट टू देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much.